हलो फ्रेंट वेलकम टुगरगी क्लासेज राजस्तान पॉलिटिकल एड्मिनिस्टर्टिव सेटप में आज हम बात करने वाले हैं राजस्तान एड्मिनिस्टर्टिव सर्विसेज के बारे में कहां पर इनकी ट्रेनिंग्स होती है क्या प्रोसीजर होता है किस बेसिस पर रिपोर्ट शेयर की जा चुकी है टेलिग्राम चैनल पर और उस पर्टिकलर फाइल का जो लिंक है टेलिग्राम चैनल का वो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है आप उस पर जैसे क्लिक करोगे सीधा वहां पर आपको डिरेक्ट कर दिया जाएगा तो वहां से व तो उसके लिए एक बार आप जरूर वह फाइल एक बार देखना लगबख सो के सो या एक सो आर्ट के लगबख पेजिस हैं उसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाए बहुत कुछ जान जाओगे कि कैसे पूरा प्रोसेस है क्या कब शुरुआत होती है राजस्तान आपको requirement हो तो आप राजस्तान geography, history, राजस्तान art and culture, political and administrative setup और world geography according to syllabus of RAS means वो अगर आपको चाहिए हो तो आप टेलिग्राम चैनल पे एक पिंड मैसेज है उसको follow कर सकते हो जिसका link description box में given है तो इस तरीके से notes की जरुवत हो तो आप आराम से ले सकते हो और notes exactly उसी form में है जिस form में videos uploaded है एक भी word ऊपर नीचे नहीं है एवन एक slide एवन एक page भी different नहीं मिलेगा आपको ओके तो आप देख लेते हैं हमारे पास में क्या content आज के वीडियो के लिए राजस्तान administrative services जो की famous है किस नाम से R.A.S के नाम से आप यह देखोगे इंडिया के state राजस्तान की यह supreme civil services में consider की जाती है जिसके उपर राजस्तान में कोई भी services है वो consider नहीं होते फिर इसके बाद में I.A.S. कैडर की शुरुवात हो जाती है जो के इंडिया all इंडिया services म इसमें recruitment process है that is based on examination जिसमें पहले preliminary exams होती है फिर उसके बाद means preliminary exam एक तरीके से filtration का काम करती है exclusion का means में analytical approach चेक की जाती है और interview में personality check होता है फिर उसके बाद में जो individual होता है वो फिर training के लिए चला जाता है training school में और इस training school को बोला गया officers training school जिसको establish कर दिया गया था 14th November 1957 को और कहां पर जोदपूर में आप देखोगे कि ये जब training center establish कर दिया तो इसके दो साल बाद में ही यहाँ पर training start हो गई थी जो भी civil servants थे राजस्थान लेवल के उनको training देने के लिए ये जो officers training center जो है इसको फिर बाद में 1963 में transfer कर दिया गया जोदपूर से जैपूर म अच्छा 1969 में ये जो officers training school था इसका नाम change कर दिया गया और दे दिया गया क्या हरीश चंदर माथूर state institute of public administration ओके फिर उसके बाद में 1983 में इस institution का नाम थोड़ा सा और amend कर दिया और नाम एड नाम में राजस्थान और एड कर दिया गया अल्टिमेटली नाम बनके क्या हो गया हरीश चंदर माथूर राजस्थान state institute of public administration ठीक है इसको आप बोलोगे HCM RIPA तो HCM RIPA के नाम से फेमस है ये throughout country अब हम देख लेता है कुछ important objectives कि क्यों ये institute established किया गया देखो public servants या public officers को ज्यादा से ज्यादा responsible बनाना और उनकी accountability ज्यादा से ज्यादा ensure हो सके उसके लिए उनका जो mindset है उसको prepare करना जिससे की public services की जो expectations है वो fulfill की जा सके number one this was the objective number one इसके अलावा जो भी individual select होता है राजस्तान administrative services में तो उसकी फिर बाद में skill development हो इससे क्या होगा कि वो government की help कर सके अपने experience अपने knowledge अपनी अपनी खुद की जो personality है उसकी basis पे की policy कैसे formulate हो और कैसे उसको properly implement किया जा सकता है तभी तो public services पूरी होगी तो ये एक objective हो रहे है इसके अलावा ये जो institute है जो हरीश चंदर माथूर राजस्तान State Institute of Public Administration HCM REPA इसका main काम क्या है एक leadership provide करना इससे क्या होगा कि दूसरे जो institutions है जहाँ पर जो दूसरी public services की training दी जाती है उनके लिए भी अपने आप में एक leadership के तौर पे काम करें जिससे की वो यहाँ से training कैसे दी जाती है public services को fulfill करने के लिए वो learning आगे continue की जा सके और एक public service की जो demand है जो लोग सेवा है जनता की सेवा है वो properly की जा सके उसके लिए भी है अपनी तरफ से एक हैतना headlight का काम करती है मतलब एक front line में काम करने वाला institute आप कह सकते हो इसको इसके अलावा जहाँ पर एक institute अलग से चल रहा था जैपुर में जो की accounts related training दी जाती थी उसको हम बोलते थे accounts training school ACTS उके उसका merger कर दिया गया था हरीश चंदर माथूर राजस्थान सॉरी यह 1979 में हो गया था तो राजस्थान तो ना बोल करके हम बोलेंगे इसको हरीश चंदर माथूर state public administration institute of state public administration ठीक है उसके साथ में merger कर दिया गया था accounts training school का कब 1979 में इसके अलावा 1st December 1982 को उदैपुर में operated oriental studies and training center यह उदैपुर मे operate करता है ठीक है उदैपुर में आप याद रखना इसको कि oriental studies and training center यह कहां पर है इसका location तो इसका उदैपुर में है तो यह institute का इस institution का भी merger कर दिया जाता है 1st December 1982 को किसके साथ में राजस्थान सॉरी यह हरीश चंदर माथूर state institute of public administration उसके साथ में merger कर दिया जाता है अब जो मैंने file share की है उसका link आप जरूर देख लें बाकी हम देख लेता है कि कौन-कौन से services की training दी जाती है यहां पर जिसे हम बार-बार बोल रहे है है HCM हरीश चंदर माथूर रीपा राजस्थान state institute of public administration ठीक है अब देख लेता है पूरी detail कुछ important services की basically मुझे report जो मिली वो 2017 की थी तो कोई नहीं हमारे लिए important चीज है कि कौन-कौन से services की training यहां पर दी जाती है number one राजस्थान प्रशाशनिक सेवा राजस्थान administrative services number two राजस्थान लेखा सेवा that means राजस्थान accounts RACS ठीक है राजस्थान police services RPS राजस्थान insurance services राजस्थान वानिजिक कर सेवा इसमें आप देखते हो commercial जो taxation से related similarly women and child development उस से related similarly माईला विकास राज्य सेवा इसके अंडर में काम करने के लिए tourism से related industry से related या फिर जो भी pilgrimages है उनकी लिए या फिर transportation से services उन से related या फिर labor welfare के लिए जो department होता वहां पर काम करने के लिए employment services से related या फिर rural development के लिए और cooperative services के लिए यह different different cadets हैं आप देख सकते हो यहाँ पर categorization भी दिया हुआ है कि कौन सी rank कहां पर है तो number one rank पर RAS, number two rank पर RACS और number three rank पर आप देख सकते हो continue कितनी सारी services number three rank पर ही है यह सब equivalent पर आ जाती है इसके अलावा जोदपुर उदैपुर यहाँ पर भी अलग-अलग तरीके की trainings provide की जाती है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो राजस्थान वाने जिक्कर सेवा के प्रसेक्षों का दिकारियों के लिए आदार्भूत प्रसेक्षन मतलब जो लोग commercial taxation से related services में appointed है उनके लिए training provide करना यह 23 days की थी यह detail basically 2017-2018 के related है तो आप एक बार देख सकते हो यह ज्यादा important नहीं है उपर वाला जो portion था वो ज्यादा important था इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हो राजस्थान अधिनस्त मतलब subordinate जो services होती है उनकी जो officers है उनकी training similarly जो वरिष्ट प्रारूपों के लिए आध वो उदैपूर जोदपूर में भी provide होती रहती है तो overall हमने अभी इस video में जो देखा वो content था राजस्थान administrative services से related notes के बारे में सारे information आपको दी जा चुकी है अच्छा अब राजस्थान state services में जो लोग काम करते हैं उनके against में अगर कोई मुद्दा आ गया है तो उस मुद है जो की अगर administrative services में जो भी employee काम कर रहे हैं जो भी civil servants है उनकी functioning में अगर कोई issue आ जाता है तो उनको sort out करने के लिए तो ये provision आप थोड़ा सा जाएंगे आप article 323A और 323B जो की 42nd constitutional amendment act of Indian constitution that was introduced in 1976 during emergency period इसमें ये जो administrative tribunals है ये establish करने की बात की गई थी और आप देखोगे article 323 इसके अंदर आप देख सकते हो set establish करने का provision किया हुआ है इसमें क्या होता है कि civil services state level की civil services में अगर कोई कोई आ रही है discrepancy कोई problem आ रही है किसे civil servant ने कुछ गड़बड की है तो उनको sort out करने के लिए state administrative tribunals set establish किये जा रहे हैं different different states में तो basically हमने सारे information gain कर लिए के राजस्तान administrative services related और बाकि आपको वीडियो continue ऐसे मिलते रहेंगे और कोई doubt हो तो comment box में लिख सकते हो बागी notes के information आपको वीडियो के शुरुवात मिली गई है ओके और current affair के लिए आप follow कर सकते हो Indian Express का editorial और साथ में अगर civil services की preparation आप कर रहा हो definitely आपको follow करना चाहिए editorial page वाला सुबह का जो वीडियो आता है daily basis में अगर आप कोई भी दूसरी exam के preparation कर रहे हो including civil services तो आप शाम का वीडियो जरूर देखो जिसमें Indian Express की important news जो है वो discuss की जाती है और साथ में यह भी बताया जाता है कि और क्या पढ़ना चाहिए साथ में आप अगर राजस्थान current affairs के लिए जाना चाहते है English media में जो कि बहुत डिमांड आती है पूछते रहते हैं लोग मेरे से आप आपके जो colleagues हैं या आपके जो fellow students है तो उसके लिए simple सी है कि अभी फिलाल देखो English में तो current affair के लिए मुमल से best कोई available है नहीं तो मुमल की magazine आती है भाई monthly magazine दो मैंने में एक बार तो आप उसको follow कर सकते हो easily अभी manpower की कमी है that's why I am not able to give you that current affair ओके तो आप थोड़ा सा वहां पर manage कर लो आइडिया में आपको देही दिया है बाकि जो चल रहा है वो continue रहे गई follow करो promote करो Gargi classes को thank you very much for watching this video